आपका घर बनने का काम शुरू हो गया क्या? या
जी हां, आज Pm नरेंद्र मोदी उत्तर प्रदेश के एक सभा को ऑनलाइन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से संबोधन करते हुए केंद्र के तमाम बड़ी योजनाओं के बारे में समीक्षा जानकारी देते हुए बताए कि इन योजनाओं के माध्यम से ग्रामीण गांव के रहने वाले लोग लाभान्वित हो सकेंगे, आर्थिक संबल प्राप्त होगा। साथ ही साथ उन्होंने बताया कि इन योजनाओं को समूचे भारत में सुचारू रूप से चालू किया जा रहा है। प्रधानमंत्री आवास योजना के बारे में भी समीक्षा जानकारी बताई और लोगों से जानकारी भी ली। साथ ही प्रधानमंत्री स्वामित्व योजना, साथ ही साथ भारत के सभी गाँव को Internet connection के माध्यम से जुड़े जाने वाले कार्यों की भी समीक्षा की, जिससे आने वाले समय में भारत के सभी गांवों को फास्ट Internet की सुविधा मिल सकेगी, युवाओं का रोजगार मिलेगा और ग्रामीण इलाके में आर्थिक उन्नति से देश भी आगे बढ़ेगा। तो चलिए आइए सुनते हैं प्रधानमंत्री जी को।
मुझे यूपी के आगरा से प्रधानमंत्री आवास योजना इसका शुभारंभ करने का सौभाग्य मिला था। इतने कम वर्षों में इस योजना ने देश के गांवों की तस्वीर बदलनी शुरू कर दी है। इस योजना के साथ करोड़ों लोगों की उम्मीद जुड़ी है, उनके सपने जुड़े हुए हैं। प्रधानमंत्री आवास योजना ने गरीब से गरीब को भी ये विश्वास दिलाया है कि हां, आज नहीं तो कल मेरा भी अपना घर हो सकता है। 16 में हमने ये योजना लॉन्च की थी तो कितनी परेशानियां आई थी। पहले जो सरकार थी उसे कितनी ही बार भारत सरकार की तरफ से मेरे दफ्तर से चिट्ठियां लिखी गई थी कि भाई गरीबों के लाभार्थियों के जरा नाम भेजिए ताकि इस योजना का लाभ उनके बैंक खातों में हम पैसा भेजते हैं। हम पैसे भेजने के लिए तैयार थे, पैसे तैयार थे, लेकिन केंद्र सरकार की सारी चिट्ठियों को, अनेक बैठकों के दौरान किए गए आग्रह को नजरअंदाज किया जाता रहा। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत ये घर ऐसे परिवारों को मिल रहे हैं जिनके पास अपना पक्का घर नहीं था, जो झोपड़ी में, कच्चे मकान में या टूटे फूटे खंडहर में रहते थे। इस पूरे अभियान की सबसे खास बात यह है कि जितने भी घर बन रहे हैं सबके लिए पैसा सीधे गरीबों के बैंक खातों में दिया जा रहा है। किसी भी लाभार्थी को तकलीफ न हो, भ्रष्टाचार का शिकार न होना पड़े। साथियों, आज देश की कोशिश है कि मूलभूत सुविधाओं में गांव और शहर के बीच का अंतर कम किया जा सके।
गांव में सामान्य मानवी के लिए, गरीब के लिए भी जीवन उतना ही आसान हो जितना बड़े शहरों में है। इसलिए प्रधानमंत्री आवास योजना को शौचालय, बिजली, पानी ऐसी मूलभूत सुविधाओं से भी जोड़ा जा रहा है। बिजली कनेक्शन, गैस कनेक्शन, शौचालय, ये सब घर के साथ ही दिए जा रहे हैं। अब देश गांव-गांव पाइप कनेक्शन से स्वच्छ पानी पहुंचाने के लिए जल जीवन मिशन चला रहा है। मकसद यही है कि किसी गरीब को जरूरी सुविधाओं के लिए तकलीफ न उठानी पड़े, इधर-उधर दौड़ना न पड़े। भाइयों और बहनों, एक और, एक और प्रयास जिनका लाभ हमारे गांव के लोगों को मिलना शुरू हुआ है और मैं चाहता हूं गांव के लोग इसका भरपूर फायदा उठाएं, और वो है प्रधानमंत्री स्वामित्व योजना। आने वाले दिनों में ये योजना देश के गांवों में रहने वाले लोगों का भाग्य बदलने जा रही है और यूपी देश के उन शुरुआती राज्यों में से एक है जहां ये प्रधानमंत्री स्वामित्व योजना लागू की गई है। काम चल रहा है गांवों में। इस योजना के तहत गांव में रहने वाले लोगों को उनकी जमीन, उनके घर के मालिकाना हक के कागज टेक्नोलॉजी के माध्यम से नाप करके ये हक उनको दिया जा रहा है। गांव के हमारे करोड़ों गरीब भाइयों और बहनों को एक नई ताकत मिलने वाली है। अभी कुछ महीने पहले देश ने एक और अभियान शुरू किया है जिनका लाभ हमारे गांव के लोगों को होने जा रहा है। ये अभियान है देश के 6 लाख से ज्यादा गांवों तक तेज गति वाला Internet पहुंचाने का। इस अभियान के तहत लाखों गांवों में ऑप्टिकल फाइबर बिछाए जाएंगे। ये काम भी गांव के लोगों के लिए रोजगार के नए अवसर बनाएगा।
तो चलिए, आप सुन रहे थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को। उम्मीद करते हैं वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो लाइक जरूर से कीजिए, मित्रों को शेयर कीजिए और चैनल पर नए हो तो SUBSCRIBE करके बेल आइकन जरूर से दबा दीजिए।
दीजिए।
chhattisgarh एवं chhattisgarh से जुड़ी तमाम बड़ी खबरें और अपडेट के लिए मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार।